Hey guys, welcome to the 23rd lecture of the chapter Anatomy of Flowering Plants. मैं Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे isobilateral leaf के बारे में। तो चलो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। चलिए भैया जी, तो देखते हैं isobilateral leaf के बारे में। Isobilateral leaf मोनोकॉट लीफ, ठीक है, मोनोकॉट लीफ ही हमारा हो गया isobilateral leaf. यहाँ पे देखो ट्रांसवर्स सेक्शन है मोनोकॉट लीफ का, यानी कि isobilateral leaf का। ये आपको मिल जाएगा एनसीईआरटी 11th page number 94 में, ठीक है। यहाँ पे transverse section of monocot leaf में देखो एडेक्सियल epidermis यानी कि अपर epidermis है, ठीक है, एबैक्सियल epidermis यानी कि लोअर epidermis है, ठीक है। और अपर और लोअर epidermis के बीच में ये जो पूरा ग्रीन पार्ट आपको दिख रहा है ये है mesophyll, ठीक है, mesophyll है। और बीच में यहाँ पे हमारा वैस्कुलर बंडल है यानी कि जाइलम और फ्लोएम, जिसके बारे में हम अभी बात करेंगे। तो पहले mesophyll को देखो। अब देखो डाइकॉट लीफ पढ़ा था आपने अभी लास्ट लेक्चर में। डाइकॉट लीफ में हमारा जो mesophyll वाला पार्ट था वो डिफरेंशिएटेड था दो टाइप में, palisade mesophyll जिसे हम palisade टिश्यू कह रहे थे, और spongy mesophyll जो कि spongy टिश्यू कह रहे थे। लेकिन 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 मोनोकॉट लीफ जो है इसमें mesophyll is not differentiated into palisade and spongy tissues in isobilateral leaf. Differentiated नहीं होते हैं palisade और स्पंजी में, सिर्फ स्पंजी ही होता है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि ये जितना भी आप देख रहे हो ना, ये ये सब सेल, ये सब स्पंजी टिश्यू के सेल है। यहाँ पे कहीं पे भी आपको कोई इलोंगेटेड ऐसे लंबा लंबा सेल दिख रहा है क्या? नहीं। लेकिन डाइकॉट लीफ में याद करो ऐसे लंबे लंबे इलोंगेटेड सेल थे, जिन्हें जो कि किसके सेल थे? palisade के, palisade के, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो मोनोकॉट लीफ का जो mesophyll है इसमें सारे के सारे सेल कैसे है? राउंड ओवल टाइप है, जो कि spongy टिश्यू के सेल्स है, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे जो mesophyll वाला पार्ट है ये spongy टिश्यू से बना है, यानी कि spongy mesophyll से बना है। ऑलराइट, तो कहने, आ, कहने सॉरी कहने की बात ये है कि palisade टिश्यू जो होता है वो एब्सेंट होता है मोनोकॉट लीफ में, spongy टिश्यू सिर्फ होता है। तो mesophyll is undifferentiated, undifferentiated होता है, ओके। लेकिन dorsiventral leaf यानी कि डाइकॉट लीफ में हमारा जो mesophyll था वो डिफरेंशिएटेड था into palisade and spongy. Isobilateral में कोई palisade वैलिसेड नहीं है, सिर्फ स्पंजी है। ऑलराइट, चलो next point, mesophyll cells have only a few intercellular spaces. ये देख रहे हो आप स्पंजी सेल्स देख रहे हो spongy mesophyll के, या फिर जिन्हें आप spongy टिश्यू भी बोल लो। क्या है यहाँ पे देखो, बहुत ही कम, बहुत ही कम सेल्स के बीच में आपको इंटरसेलुलर स्पेसेस नजर आएंगे, बहुत ही कम। तो यहाँ पे मैंने लिखा है mesophyll cells have only a few intercellular spaces. चलो now move on, moving on to the next point, The thickness of cuticle is equal on both surfaces. जो हमारा थिकनेस होता है क्यूटिकल का वो दोनों सरफेसेस की तरफ सेम होता है। लेकिन डाइकॉट लीफ में याद करो जो हमारा ऊपर वाला पार्ट था डाइकॉट लीफ का, डाइकॉट लीफ कैसा था, ये देखो ये डाइकॉट स्टेम है, यहाँ से ये हमारा डाइकॉट लीफ है, ठीक है। डाइकॉट लीफ याद करो 90 डिग्री एंगल पे होता है, परपेंडिकुलर होता है स्टेम के बीच में, स्टेम और जो लीफ है उसके बीच में जो एंगल होता है 90 डिग्री होता है। तो जब धूप, ये हमारा सन है, सन का रोशनी जब पड़ता है तो वो ज्यादातर किधर पड़ता है, हमारे डाइकॉट लीफ के अपर सरफेसेस की तरफ। तो अपर सरफेसेस में जो क्यूटिकल होता है ना वो ज्यादा थिक होता है ताकि वाटर लॉस मिनिमाइज हो सके कंपेयर टू निचला वाला हिस्सा ऑफ डाइकॉट लीफ। ऊपर वाला हिस्सा का जो हमारा क्यूटिकल होता है डाइकॉट लीफ में वो ज्यादा थिक होता है। लेकिन मोनोकॉट लीफ कैसा होता है, देखो ये मैंने मोनोकॉट स्टेम बना दिया, ठीक है, यहाँ पे ये मैंने नोड बना दिया, नोड से हमारा यहाँ निकला है क्या, मोनोकॉट लीफ। मोनोकॉट लीफ कैसा है देखो, पैरेलल है, स्टेम के पैरेलल है। डाइकॉट लीफ कैसा था, परपेंडिकुलर था। अब मोनोकॉट स्टेम पैरेलल है तो जो धूप है वो दोनों सरफेस पे इक्वली पहुंचेगा, ठीक है, इक्वली पहुंचेगा, इसीलिए दोनों सरफेस का जो, दोनों सरफेस पे जो क्यूटिकल होता है उसका थिकनेस जो होता है इक्वल होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखो, usually stomata on both surfaces are equal in number. देखो अगेन डाइकॉट लीफ में ऊपर की तरफ stomata जो होते हैं ना वो ना के बराबर होते हैं या एब्सेंट ही होते हैं, ठीक है, नहीं होंगे, stomata होंगे ही नहीं। नीचे की तरफ stomata पाया जाता है। अगेन ऊपर की तरफ क्यों stomata नहीं होते डाइकॉट लीफ में, क्योंकि देखो सन का लाइट इतना पड़ रहा है तो ट्रांसपीरेशन बढ़ जाएगा और ज्यादा और ज्यादा वाटर लॉस हो जाएगा प्लांट का, इसीलिए नीचे की तरफ जहां पे कम सनलाइट पर पहुंच रहा है वहां पे stomata होता है डाइकॉट लीफ में, और जितना भी ट्रांसपीरेशन होना होता है वो लीफ के निचले वाले सरफेस से हो जाता है, क्योंकि लीफ के डाइकॉट लीफ के निचले वाले सरफेस में क्या होते हैं, stomata होते हैं डाइकॉट लीफ में। लेकिन मोनोकॉट लीफ में देखो दोनों तरफ इक्वल अमाउंट ऑफ सनलाइट आ रहा है, तो दोनों तरफ इक्वल नंबर ऑफ क्या होगा, इक्वल नंबर ऑफ stomata होगा, ठीक है। अब एक और पॉइंट यहाँ पे ये है कि देखो हमारा जो मोनोकॉट लीफ है ना, मोनोकॉट लीफ में क्या देखो सनलाइट दोनों तरफ पड़ रहा है तो दोनों तरफ क्लोरोफिल का नंबर भी सेम होगा। अब अब दोनों तरफ मोनोकॉट लीफ में दोनों तरफ क्लोरोफिल का नंबर सेम है तो दोनों तरफ क्लोरोफिल का जो कलर होगा वो भी सेम होगा, ठीक है, दोनों तरफ सेम होगा। लेकिन डाइकॉट लीफ में ऊपर की तरफ क्या है, ज्यादा सनलाइट पड़ रहा है तो ऊपर की तरफ क्लोरोफिल ज्यादा होगा, क्लोरोफिल ज्यादा होगा, क्लोरोफिल ज्यादा होगा तो ज्यादा डार्क ग्रीन होगा ऊपर का लीफ। कभी कोई डाइकॉट लीफ को उठाना देखना, ऊपर का हिस्सा जो सनलाइट की तरफ एक्सपोज्ड है वहां वो आपको डार्क ग्रीन मिलेगा, क्योंकि वहां क्लोरोफिल ज्यादा बन रहा है, ज्यादा सनलाइट आ रहा है। लेकिन डाइकॉट लीफ का निचला वाला हिस्सा जहां कम सनलाइट आ रहा है वहां पे क्लोरोफिल कम होता है, क्लोरोफिल का नंबर कम होता है तो लाइट ग्रीन दिखता है निचला वाला हिस्सा।
लेकिन मोनोकॉट लीफ में ऐसा कुछ नहीं है, दोनों तरफ इक्वल अमाउंट ऑफ लाइट आ रहा है क्योंकि पैरेलल है स्टेम के, तो कलर भी जो होगा, जो ग्रीन कलर होगा, दोनों तरफ सेम शेड का होगा, ठीक है, सेम शेड का होगा। ऑलराइट, तो देखो isobilateral leaf क्यों पड़ा नाम मोनोकॉट लीफ का, क्योंकि देखो आइसो मतलब सेम, बायलैटरल मतलब जो दो लैटरल साइड है लीफ का, मोनोकॉट लीफ का दोनों साइड, दोनों में सेम नंबर ऑफ stomata है, थिकनेस का, क्यूटिकल का थिकनेस भी सेम है, कलर भी सेम ही है, इसीलिए isobilateral, सेम साइड है दोनों का, सेम सब कुछ है। ओके, इसीलिए मोनोकॉट लीफ को हम isobilateral leaf बोल दिए। One more point, monocot leaf को इक्विफेशियल लीफ भी कहा जाता है। इक्वी मतलब क्या, फेशियल मतलब जो दोनों फेस है मोनोकॉट लीफ का, ठीक है, मोनोकॉट लीफ का ये जो दोनों फेस है, ये हमारा मोनोकॉट लीफ, ये वाला फेस और ये वाला फेस, दोनों में देखो सब कुछ सेम ही है, इक्वल थिकनेस है क्यूटिकल का, इक्वल नंबर है stomata का और कलर भी सेम ही है, तो इसीलिए इक्विफेशियल लीफ भी कहते हैं हम मोनोकॉट लीफ को। चलो अब इतना समझे, अब आगे एक और पॉइंट डिस्कस करते हैं, वो है कि देखो यहाँ पे मैंने एक मोनोकॉट लीफ को बनाया है, ठीक है, मोनोकॉट का लीफ है, यहाँ पे आपको बीच में मेन वेन या फिर मिडरिब दिखाई दे रहा है, ठीक है, मेन जो वेन है, इसके आजू बाजू आपको बहुत सारे और भी ऐसे पैरेलल वेन्स दिखाई दे रहे हैं, लैटरल वेन्स, पैरेलल वेन्स, ठीक है। तो ये जो मेन वाला वेन है ना, मिडरिब, यहाँ पे जो वैस्कुलर बंडल होगा वो ज़्यादा बड़ा होगा, ठीक है, और इसके आजू बाजू जो पैरेलल वेन्स है, ठीक है, इन इनका जो stomata होगा वो कैसा होगा, छोटा छोटा होगा, सॉरी stomata नहीं, वैस्कुलर बंडल, क्योंकि हम मैंने आपको कहा था ये जो वेन होते हैं, याद करो, जो लीफ में जो आप वेन देखते हो, जो लीफ का जो मेन वेन होता है जिसे हम मिडरिब कहते हैं, अच्छे से लिख देता हूँ, मिडरिब, इसी में प्रेजेंट होता है क्या, जाइलम और फ्लोएम, इसी के थ्रू कंडक्शन होता है वाटर और फूड का, तो इसी में क्या होता है, जाइलम फ्लोएम होता है। एक मिनट रुको, सॉरी फॉर दैट। अब देखो, हाँ, यहाँ पे हमारा वैस्कुलर बंडल था, ऑलराइट, वैस्कुलर बंडल, मैंने क्या कहा, वेन के थ्रू हमारा जो फूड और वाटर का कंडक्शन होता है, यानी कि वेन में जाइलम और फ्लोएम होता है, यानी कि जाइलम और फ्लोएम को तो हम वैस्कुलर बंडल कहते हैं। तो जो मिड रिब मेन वेन का जो वैस्कुलर बंडल होगा वो ज्यादा बड़ा होगा साइज। ये देखो, ये मेन जो मिड रिब है इसका वैस्कुलर बंडल दिखाया है। आजू बाजू जो बाकी सब वेन है ना, छोटे छोटे वेन, पतले पतले, उनका वैस्कुलर बंडल छोटा छोटा होगा। तो हो सकता है यहाँ पे एक वैस्कुलर बंडल हो छोटा सा, यहाँ पे एक छोटा सा, यहाँ पे एक छोटा सा, ठीक है, समझ रहे हो ना बात को।
तो ऐसे वैस्कुलर बंडल यहाँ पे होता है हमारे मोनोकॉट लीफ में। वैस्कुलर बंडल के बारे में हम अभी आगे चर्चा करेंगे, पर इतना समझ गए ना कि जो मिडरिब होता है, मेन वेन होता है, उसका वैस्कुलर बंडल साइज में ज़्यादा बड़ा होगा। ऑलराइट, और इसके आजू बाजू जो वेन होते हैं वो पैरेलली अरेंज्ड होते हैं, इसीलिए हमें कैसा वेनेशन देखने को मिलता है isobilateral leaf में, पैरेलल वेनेशन। ऑलराइट, चलो moving on to the next slide. अब चलिए इस चीज को समझेंगे, बुलीफॉर्म सेल्स या मोटर सेल्स क्या होते हैं। देखो इन ग्रासेस, ग्रासेस क्या है हमें पता है, मोनोकॉट है, ठीक है। तो ग्रासेस में क्या होता है, ग्रासेस का जो लीफ होता है उनमें आपको बुलीफॉर्म या मोटर सेल्स देखने को मिलेंगे। होते क्या है ये देखो, certain adaxial epidermal cells along the veins modify themselves into large empty colorless cells and those cells are known as bulliform or motor cells. बात को समझेंगे। यहाँ पे हमारा क्या है, मोनोकॉट लीफ है। मोनोकॉट लीफ के ऊपर मैंने आपको क्या दिखाया, बहुत सारा वेन्स है, ठीक है, ऐसे पैरेलली अरेंज्ड है, एक के आ, मतलब ऐसे पैरेलल है, एक दूसरे के पैरेलल, ठीक है, और बीच में ये मिडरिब है। सारे जितने भी वेन्स है, इन वेन्स के ऊपर में, वेन्स के ऊपर जैसे मान लो ये मेरा जो फिंगर्स है ना, क्या है, वेन्स है, और ये यहाँ पे ऐसे बुलीफॉर्म सेल्स का अरेंजमेंट है, ऐसे बुलीफॉर्म सेल्स है, okay, along the veins, veins के ऊपर आपको बहुत सारे बुलीफॉर्म सेल्स देखने को मिलेंगे। अब याद रखना ये आपको सिर्फ अपर epidermis में ही देखने को मिलेगा, जो एडेक्सियल epidermis है ना, अपर साइड, अपर साइड में ही देखने को मिलेगा। तो in grasses certain adaxial epidermal cells along the veins, जो वेन्स था ना उसके अलोंग में जो सेल्स थी उन्होंने क्या किया, खुद को मॉडिफाई कर लिया। ओके, ये मेरा फिंगर्स क्या है, ये मेरे फिंगर्स जो है वेन्स है, वेन्स के ऊपर बहुत सारे सेल्स थे, इन सेल्स ने क्या किया, खुद को मॉडिफाई कर लिया इनटू बुलीफॉर्म सेल्स, ठीक है। और ये बुलीफॉर्म सेल्स जो होते हैं इनका कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टरिस्टिक क्या है, ये लार्ज होते हैं, खाली होते हैं, एम्प्टी और कलरलेस सेल्स होते हैं। अब ये क्यों होते हैं, क्या काम है इनका ग्रासेस के अंदर, देखो ये चीज मैंने यहाँ लिखा है। अब लिखने से क्या होगा, इसे मैं समझाता हूँ फिर इसको रीड करेंगे, अभी यहाँ मत देखना, अभी मेरे तरफ देखो और समझो। मान लो ये देखो, ये जो कॉपी है मान लो, ठीक है, ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ये एडेक्सियल पार्ट है, अपर epidermis है मोनोकॉट लीफ का, ओके, मोनोकॉट लीफ का, ऑलराइट। अब यहाँ पे बहुत सारे वेन्स है, मोनोकॉट लीफ पे बहुत सारे वेन्स है, और वेन्स के ऊपर क्या है, बुलीफॉर्म सेल्स है, बहुत सारे बुलीफॉर्म सेल्स है। अब दिन के टाइम क्या होता है, दिन के टाइम ऐसे सनलाइट आया, ठीक है, दिन के टाइम सनलाइट आया, ये जो हमारा बुलीफॉर्म सेल्स है, ठीक है, ये जो बुलीफॉर्म सेल्स है इनके अंदर क्या होता है, वाटर स्टोर होता है। एम्प्टी होते हैं, कलरलेस होते हैं, लार्ज होते हैं, तो इनके अंदर क्या रहता है, वाटर रहता है। बुलीफॉर्म सेल्स के अंदर वाटर रहता है, ऑलराइट। और जब बुलीफॉर्म सेल के अंदर वाटर एंटर करता है ना, तो बुलीफॉर्म सेल्स क्या होती है, ऐसे टर्जिड हो जाती है और लीफ का जो सरफेस है वो एक्सपोज्ड हो जाता है। ओके, जब बुलीफॉर्म सेल्स के अंदर वाटर है, ठीक है, तो लीफ क्या हो गया, बहुत सारे बुलीफॉर्म सेल्स है, सबके अंदर वाटर एंटर किया, क्योंकि एम्प्टी होते हैं ना तो वाटर घुस जाता है। वाटर एंटर किया तो हमारा जो मोनोकॉट लीफ था एकदम टर्जिड हो गया, एक्सपोज्ड हो गया, एकदम टाइट, ठीक है, <laughs> टर्जिड। अब टर्जिड हो गया भैया तो क्या हुआ, सन का रोशनी आ रहा है, सन का रोशनी आ रहा है, सन का रोशनी आ रहा है, तो क्या हो रहा है, वाटर लॉस हो रहा है। तो जो हमारे जो क्या होते हैं बुलीफॉर्म सेल्स होते हैं, उनमें से वाटर का लॉस होने लगता है, क्योंकि भैया जी ऊपर सन है और सन क्या कर रहे हैं, अच्छा खासा सनलाइट छोड़ रहे हैं, सनलाइट छोड़ रहे हैं तो वाटर लॉस हो रहा है, तो बुलीफॉर्म सेल्स के अंदर से वाटर सारा निकल रहा है। तो जैसी जो बुलीफॉर्म सेल्स में जैसी वाटर का स्ट्रेस आएगा ना, जैसी वाटर कम होगा, वाटर का स्ट्रेस मतलब वाटर का कम होना बिकॉज ऑफ वो जो सनलाइट आ रहा है सन का, उसके कारण वाटर लॉस हो जा रहा है, तो वाटर का स्ट्रेस हो रहा है बुलीफॉर्म सेल में, तो बुलीफॉर्म सेल्स जो टर्जिड थे, एकदम टाइट से खड़े थे, वो फ्लैसिड हो जाएंगे, लुल हो जाएंगे, जिसके कारण क्या होगा, हमारा जो मोनोकॉट लीफ था वो ऐसे क्या करेगा, इस तरीके से कर्ल होने लगेगा, इस तरीके से कर्ल हो जाएगा। ये देखो, ये हो गया हमारा monocot leaf curl. Okay, curl हो गया। अब इससे क्या हुआ, लीफ को एक फायदा हो गया। देखो लीफ का जो सरफेस एरिया था वो कम हो गया, लीफ क्या हो गया, लीफ ने खुद को कर्ल कर लिया। ऑलराइट, तो उस अब क्या हो गया, वाटर लॉस मिनिमाइज हो गया। मोनोकॉट लीफ में जो ग्रासेस है, ग्रासेस में क्या हुआ, वाटर लॉस मिनिमाइज हो गया। ये सब चीज किसके कारण हुआ, बुलीफॉर्म सेल के कारण। बुलीफॉर्म तो जब पानी था बुलीफॉर्म सेल्स के अंदर वाटर था तो एकदम टाइट टर्जिड होके खड़ा था। जैसे ही सन ने अपना कमाल दिखाया, वाटर लॉस होना शुरू हुआ, वाटर लॉस होना शुरू हुआ, बुलीफॉर्म सेल से पानी निकलना शुरू हुआ, तो बुलीफॉर्म सेल का टाइटाई फिश हो गया, जिसके कारण बुलीफॉर्म सेल जो थे वो फ्लैसिड हो गए और हमारा जो मोनोकॉट लीफ था खुद को ऐसे कर्ल कर लिया, तो और ज्यादा एक्स, आ, क्या कहते हैं, एक्सेस वाटर लॉस होने से जो हमारा मोनोकॉट लीफ यानी कि जो ग्रास था उसने खुद को बचा लिया। अब शाम हुई, सूरज ढल गया, ठीक है, सूरज ढल गया, शाम हो गया, तो वापस से हमारा जो बुलीफॉर्म सेल है उसके अंदर पानी आया, ठीक है, पानी आया बुलीफॉर्म सेल के अंदर, और वापस से हमारा जो मोनोकॉट ये जो ग्रास का लीफ था वापस से एकदम टाइट होके एकदम खुल गया, ऐसे एक्सपोज्ड हो गया। फिर अगले दिन फिर वही होगा, अगले दिन फिर सूरज सूरज चाचा क्या, सूरज चाचा या सूरज मामा, मामा तो चंदा मामा होता है ना, सूरज चाचा, <laughs> सूरज चाचा आए अगले दिन, फिर उन्होंने सनलाइट छोड़ा, फिर वही चीज होगा, वापस से बुलीफॉर्म सेल जो शाम को जो पानी लेके खूब टाइट हो गया था बुलीफॉर्म सेल एकदम, और जो लीफ था हमारा पूरा टाइट हो गया था, जब सूरज आएंगे तो वापस से वही हाल होगा, बुलीफॉर्म से पानी निकलना ब-, शुरू होगा, बुलीफॉर्म सेल में वाटर स्ट्रेस आएगा, फ्लैसिड होगा बुलीफॉर्म सेल, वापस से लीफ क्या करेगा, खुद को ऐसे कर्ल कर लेगा, जो ग्रास है हमारा वो खुद को क्या करेगा, कर्ल कर लेगा, तो एक्सेस वाटर लॉस होने से जो हमारा ग्रास है वो खुद को बचा लेगा। अब देखो, अब रीड करो। When these cells यानी कि bulliform cells in the leaves have ab-, absorbed water and are turgid, पानी लेके एकदम टाइट हो गए, टर्जिड हो गए, the leaf surface is exposed, तब लीफ का सरफेस एक्सपोज्ड हो गया, ठीक है, एकदम टर्जिड हो गया हमारा बुलीफॉर्म सेल। बट अब सूरज चाचा आए, उन्होंने सनलाइट दिया, वाटर लॉस होना शुरू हुआ, तो when they are flaccid due to water stress, अब वाटर लॉस होना शुरू हुआ बुलीफॉर्म सेल से, तो वाटर स्ट्रेस आया, वाटर का स्ट्रेस हो गया, चिंता हो गया उसको, ठीक है, तो फ्लैसिड हो गया, चिंता के कारण बेचारा फ्लैसिड हो गया, ठीक है, लुल हो गया। तो अब क्या हुआ, तो दे मेक द लीफ, जिसके कारण अब लीफ क्या किया, उसने खुद को कर्ल कर लिया। बुलीफॉर्म सेल क्या करते हैं, they make the leaf curl inwards to minimise water loss, ताकि और ज्यादा वाटर लॉस ना हो जाए, वाटर लॉस को मिनिमाइज करने के लिए लीफ ने, ग्रास के लीफ ने खुद को कर्ल कर लिया, ठीक है। तो ये चीज समझ में आया, बुलीफॉर्म सेल कहाँ होते हैं, अपर epidermis में होते हैं। हमारा जो वेन्स है, वेन्स के अलोंग जो सेल्स होते हैं, वही सेल्स खुद को क्या कर लेते हैं, मॉडिफाई कर लेते हैं, themselves modify themselves into large empty colourless cells. चलो बुलीफॉर्म या मोटर सेल्स हमने यहाँ पे समझा। Moving on to the next slide. चलिए भैया जी, अब बात करते हैं वैस्कुलर बंडल्स की। Vascular bundles of monocot leaves are conjoint, collateral and closed. Closed क्यों? क्योंकि जो वैस्कुलर बंडल जिसमें जाइलम और फ्लोएम है, उनके बीच में हमें कोई कैम्बियम नजर नहीं आएगा, तो हम कहेंगे कि भैया क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल है। अब देखो ये हमारा मोनोकॉट लीफ है, इसका मैंने ये वैस्कुलर बंडल वाला रीजन को मार्क कर दिया, यहाँ आपको मिल जाएगा फ्लोएम, ये पूरा फ्लोएम है, ठीक है, और ऊपर में आपको ये जाइलम मिल जाएगा। ऑलराइट, जाइलम का जो ब्रॉड ल्यूमन वाले सेल्स है उन्हें हम कहेंगे मेटाजाइलम, और जो नैरो ल्यूमन वाले सेल्स है उन्हें हम कहेंगे प्रोटोजाइलम। ऑलराइट, कुछ इस तरीके के होते हैं, देखो इस तरीके का वैस्कुलर बंडल होता है, ठीक है। एक मिनट सही से बनाता हूँ, ये, ये, ये गया, टकरा गया। हाँ देखो यहाँ पे ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ये जाइलम का हिस्सा है, इसे हम कहेंगे प्रोटोजाइलम। यहाँ पे आपको मिलेंगे नैरो ल्यूमन वाले सेल्स। ये जो पूरा हिस्सा है ये हमारा है मेटाजाइलम, ठीक है। यहाँ मिलेंगे आपको कैसे, ब्रॉड ल्यूमन वाले सेल्स, जाइलम के ब्रॉड ल्यूमन वाले सेल्स। तो ये पूरा का पूरा हिस्सा मैंने जाइलम का बना दिया और जो हमारा जाइलम है उसे दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। नीचे यहाँ पे आपको मिल जाएगा फ्लोएम। तो इस तरीके का वैस्कुलर बंडल होता है मोनोकॉट लीफ में, ऑलराइट। और कोई किसी तरह का कैम्बियम प्रेजेंट नहीं होता। जो हमारा जाइलम होता है लीफ में वो होता है एंडार्च। एंडार्च यानी कि जो हमारा प्रोटोजाइलम है वो उसका पोजीशन क्या होगा, सेंटर की तरफ होगा, सेंटर की तरफ होगा। शूट के अकॉर्डिंग टिक करना है, याद करो शूट और जो हमारा लीफ दोनों में जो जाइलम का पोजीशन था सेम ही था, एंडार्च था। मोनोकॉट शूट हो या मोनो डाइकॉट शूट हो, मोनोकॉट लीफ हो या डाइकॉट लीफ हो, जाइलम का पोजीशन हमेशा कहाँ होता है, सेंटर के तरफ। तो जाइलम कैसा होता है, एंडार्च। जब मैंने वैस्कुलर बंडल पढ़ाया था तो आप याद करो मैंने लीफ का वैस्कुलर बंडल बनाया था कुछ इस तरीके का, अगर आपको याद हो तो। और मैंने कहा था, इसीलिए बोल रहा हूँ पुराने लेक्चर्स देख के आओ, ठीक है। और वैस्कुलर बंडल कैसे होते हैं, क्लोज्ड होते हैं, कैम्बियम एब्सेंट होता है, ठीक है। क्योंकि हमें पता है लीफ में कैम्बियम का क्या काम है, कैम्बियम का काम क्या होता है, सेकेंडरी ग्रोथ कराना ना, सेकेंडरी ग्रोथ। लीफ में सेकेंडरी ग्रोथ होता है क्या? लीफ में कभी वुड का फॉर्मेशन होते हुए देखे हो? वो तो शूट में होता है, ठीक है, वो भी डाइकॉट में, मोनोकॉट शूट में नहीं, मोनोकॉट स्टेम में नहीं। तो मोनोकॉट स्टेम में भी क्या होता है, कैम्बियम नहीं होता, तो वो भी कैसा होता है, क्लोज्ड। मोनोकॉट लीफ में भी क्या होता है, किसी तरह का सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होता, तो कैम्बियम नहीं होगा, तो वैस्कुलर बंडल कैसा होगा, क्लोज्ड होगा। अब शूट के अकॉर्डिंग आपको लीफ का, शूट के अकॉर्डिंग लीफ का जाइलम पोजीशन लेके चलना होगा, xylem position, sorry protoxylem position लेके चलना होगा। याद करो जितने भी शूट है, डाइकॉट शूट, मोनोकॉट शूट, दोनों में प्रोटोजाइलम का पोजीशन किधर था, सेंटर के तरफ था, राइट। तो हमारा जाइलम कैसा था, प्रोटोजाइलम पोजीशन लिख देता हूँ, प्रोटोजाइलम पोजीशन कहाँ था, सेंटर की तरफ था, तो हमारा जाइलम कैसा था, एंडार्ज था। अब आपको शूट के अकॉर्डिंग लीफ को भी लेके चलना है, क्योंकि शूट कब हम कहते हैं, leaf plus stem is equals to shoot. तो जो स्टेम में था, डाइकॉट स्टेम मोनोकॉट स्टेम में, सॉरी यहाँ स्टेम लिख देता हूँ, स्टेम के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो स्टेम में क्या था हमारा जाइलम कैसा, प्रोटोजाइलम का पोजीशन कैसा था, सेंटर की तरफ, तो हमने क्या कहा था कि जाइलम जो है वो एंडार्च है। उसी तरीके से स्टेम के साथ चलना है आपको, तो लीफ का जो प्रोटोजाइलम होगा उसका सेंटर क्या, उसका पोजीशन क्या होगा, सेंटर होगा, सेंटर की तरफ, सेंटर की तरफ होगा ना। तो इसका भी जाइलम कैसा होगा, एंडार्च होगा। समझे बात को? इस तरीके का वैस्कुलर बंडल होता है। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा खिचड़ी पका दिया, अगले स्लाइड में अच्छे से समझाता हूँ। चलो moving on to the next slide. ये आगे हम नेक्स्ट स्लाइड पे देखो, यहाँ पे मैंने एक अपर एडेक्सियल यानी कि अपर epidermis बनाया और लोअर epidermis बनाया। अब यहाँ पे तुम mesophyll सेल ढूँढने मत बैठ जाना, ठीक है, mesophyll मत ढूँढने बैठ जाना, stomata मत ढूँढने बैठ जाना, एक रफ डायग्राम है, ठीक है। अपर epidermis को हम एडेक्सियल कहते हैं, इसे वेंट्रल साइड भी कहा जाता है, और जो लोअर epidermis है इसे एबैक्सियल कहते हैं, इसे डोर्सल साइड भी कहा जाता है। अब ऐसा क्यों? तुम्हारे मन में अभी तो ख्याल आया होगा कि यार ऊपर वाले को वेंट्रल कह रहे हैं, नीचे वाले को डोर्सल कह रहे हैं, जबकि हमने पढ़ा था ब्रायोफाइट्स में, प्लांट किंगडम में ब्रायोफाइट्स में जो थैलस होता था, याद करो मार्केंशिया का जो थैलस था, उसका ऊपर वाला सरफेस को हम डोर्सल कह रहे थे, ठीक है, और नीचे वाला सरफेस, नीचे वाला सरफेस जहाँ पे राइजॉइड्स प्रेजेंट होते हैं उसे वेंट्रल कह रहे थे। लेकिन जब हम एंजियोस्पर्म में लीफ को देख रहे हैं, यहाँ तो ब्रायोफाइट्स का थैलस को कंसीडर किए थे ना, लेकिन एंजियोस्पर्म में जो लीफ है, लीफ को जब हम स्टडी करते हैं तो अपर वाले को वेंट्रल कहते हैं, जबकि ब्रायोफाइट्स में अपर वाले को डोर्सल कह रहे थे, राइट। और लोअर वाला लीफ को हम डोर्सल कहते हैं, जबकि ब्रायोफाइट्स में लोअर वाला सरफेस को हम वेंट्रल कह रहे थे। समझे बात को? उसी तरीके से याद करो जब हम टेरिडोफाइट्स पढ़े थे तो टेरिडोफाइट्स का जो गैमेटोफाइटिक प्रोथैलस था, वो प्रोथैलस कैसा था? हार्ट शेपेड था। उसके ऊपर देखो female reproductive organ, male reproductive organ, male gamete, ये सब प्रेजेंट होता है और हार्ट शेपेड होते हैं, और इसका भी ऊपर वाले सरफेस को हम डोर्सल कहते हैं, जबकि लीफ में ऊपर वाले सरफेस को हम वेंट्रल कहते हैं। टेरिडोफाइट और ब्रायोफाइट में जो नीचे वाला सरफेस होता है, लोअर सरफेस, इसे हम वेंट्रल कहते हैं, लेकिन isobilateral leaf में जो लोअर वाला सरफेस है इसे हम डोर्सल कहते हैं। एक बार फिर बोल देता हूं, सुन लो। लीफ में अपर वाले को हमने वेंट्रल कहा, लेकिन टेरिडोफाइट का प्रोथैलस और ब्रायोफाइट का थैलस में अपर वाले सरफेस को हमने डोर्सल कहा। लीफ के लोअर वाले सरफेस को हमने डोर्सल कहा, लेकिन टेरिडोफाइट्स के लोअर वाले सरफेस को, ये जो टेरिडोफाइट्स का प्रोथैलस और ब्रायोफाइट का थैलस है, इसके लोअर वाले सरफेस को हमने वेंट्रल कहा। ऐसा उल्टा क्यों है लीफ में? अब इस चीज को समझो। यहाँ पे हमने लीफ में देखो लीफ प्राइमोडियम का डायग्राम बनाया। ये क्या है? लीफ प्राइमोडियम। अब आपको पता होगा जो हमारा लीफ होता है वो इनिशियली क्या होता है? लीफ प्राइमोडियम होता है, और इसी लीफ प्राइमोडियम से हमारा लीफ डेवलप होता है। तो चलो इस दो लीफ प्राइमोडियम को कंसीडर करते हैं हम लोग इस तरीके से, ठीक है।
अब according to pteridophytes and bryophytes हमने बाहर वाले सरफेस, ये क्या है, बाहर वाले सरफेस, इसको डोर्सल कहा, ठीक है। जब लीफ इनिशियली लीफ प्राइमोडियम था तब हमने ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स के अकॉर्डिंग जो बाहर ऊपर वाला सरफेस है, बाहर वाला सरफेस, अपर सरफेस को हमने डोर्सल लिखा और अंदर वाले सरफेस को हमने वेंट्रल कहा, लोअर सरफेस को, जो कि हमने टेरिडोफाइट्स में भी कहा था, लोअर वाला सरफेस जहां से राइजॉइड्स निकल रहा है, ये इसे हमने वेंट्रल कहा था। तो उसके अकॉर्डिंग हमने लीफ प्राइमोडियम को क्या किया, लेबल किया, अपर वाला सरफेस डोर्सल, इनर वाला सरफेस वेंट्रल। अब ध्यान से देखना मेरी तरफ, ये है, रुको, ये है लीफ प्राइमोडियम। लीफ प्राइमोडियम का जो मेरा जो अंदर वाला पाम है, पाम, ये क्या है, वेंट्रल है। बाहर यहाँ पे जो आपका स्किन है ये क्या है, डोर्सल है। तो इस तरीके से हमारा लीफ प्राइमोडियम है। अब ये जो लीफ प्राइमोडियम है ये ऐसे ओपन होगा, ओपन होगा तो क्या होगा, अब यहाँ पे ओपन हो रहा है तो जो हमारा जो डोर्सल साइड है, ये जो डोर्सल साइड था ये क्या जा रहा है, नीचे के तरफ जा रहा है। देखो ऐसे लीफ प्राइमोडियम क्या कर रहा है, लीफ में डेवलप हो रहा है, और जो हमारा वेंट्रल था वो ऊपर के तरफ आ गया। तो लीफ प्राइमोडियम यहाँ पे मैं बना देता हूँ, ये जो हमारा लीफ प्राइमोडियम है आगे जाके ऐसे पूरा का पूरा लीफ बना लिया। तो हमारा जो डोर्सल वाला पार्ट था, डोर्सल वाला जो सरफेस था, ये देखो अब नीचे की तरफ आ गया, क्योंकि लीफ प्राइमोडियम से लीफ ऐसे डेवलप हुआ, और जो वेंट्रल वाला था, वेंट्रल वाला ये ऊपर की तरफ आ गया। तो इसीलिए लीफ में हम ऊपर वाले सरफेस को, अपर सरफेस को क्या कह रहे हैं, वेंट्रल कह रहे हैं, और निचले वाले सरफेस को क्या कह रहे हैं, डोर्सल कह रहे हैं। ये क्यों कह रहे हैं अब आपको समझ में आया होगा, वेंट्रल या डोर्सल। ऑलराइट, चलो अब नेक्स्ट चीज यहाँ पे आते हैं। अब आते हैं वैस्कुलर बंडल पे। मैं पहले साफ कर लेता हूँ। हाँ, अब हम यहाँ एक चीज, हाँ ये इस चीज को आप याद कैसे करोगे, यहाँ पे मैंने एक ट्रिक लिखा है, दाब, दाब जैसे जैसे प्रेशर होता है ना, दाबना, जैसे सिर दबा दे, हाथ दबा दे, दाबना मतलब क्या, प्रेशर हो गया, दाब। तो आप ऐसे याद रख सकते हो कि एक इंसान है, ठीक है, एक इंसान है, ये इंसान ऐसे खड़ा है जमीन पे, और नीचे के तरफ, लोअर साइड के तरफ, नीचे के तरफ क्या कर रहा है, दाब दे रहा है, यानी कि प्रेशर दे रहा है। तो लोअर की तरफ दाब दे रहा है, दाब मतलब ये जो डी है, डी आपका क्या हो रहा है, डोर्सल को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ए बी आपका क्या है, ये एबैक्सियल को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो बस आप इस वर्ड से याद कर सकते हो, दाब यानी कि प्रेशर, ठीक है। इससे आप बस इतना याद रख सकते हो कि दाब में जो कैपिटल डी था वो डोर्सल था, ए बी जो था वो एबैक्सियल था, और प्रेशर किधर लगता है, नीचे की तरफ लग रहा था, तो लोअर को हम एबैक्सियल भी कहते हैं या डोर्सल भी कहते हैं। अगर आपको लोअर का याद हो गया तो अपर का ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। अपर का फिर क्या था, एडेक्सियल था, और अपर वाले को लीफ के केस में वेंट्रल कहते हैं। ऑलराइट, अब देखो, अब आते हैं वैस्कुलर बंडल्स पे। ये हमारा वैस्कुलर बंडल, ऑलराइट, ये हमारा जाइलम है। जाइलम को मैंने क्या किया, प्रोटोजाइलम मेटाजाइलम में डिवाइड कर दिया। प्राइमरी जाइलम याद करो दो तरह के होते हैं, प्रोटोजाइलम मेटाजाइलम। ऊपर की तरफ आपको जो सेल्स है वो कैसे दिखेंगे, नैरो दिखेंगे प्रोटोजाइलम के होते हैं, और यहाँ पे आपको ब्रॉड दिखेंगे सेल्स मेटाजाइलम के। ऑलराइट, अब एक चीज देखो ध्यान से, हमने क्या कहा, आइसोबायलैटरल जो मोनोकॉट लीफ होता है ये होता है closed vascular bundle. Monocot leaf का वैस्कुलर बंडल क्लोज्ड होता है क्योंकि किसी तरह का कैम्बियम नहीं है, राइट। और हमारा जो जाइलम है और फ्लोएम है दोनों के दोनों सेम रेडियस पे है, तो हमने कह दिया कॉन्जॉइंट है वैस्कुलर बंडल, राइट। तो ये हो गया कॉन्जॉइंट वैस्कुलर बंडल। और हमारा जो जाइलम है उसके लैटरल एंड पे, यानी कि एक तरफ पेरीफ्री पे सिर्फ एक तरफ फ्लोएम प्रेजेंट है, तो यानी ऐसे वैस्कुलर बंडल को हमने क्या कहा था, कोलैटरल। तो हम कह सकते हैं हमारा जो मोनोकॉट लीफ है उसका जो वैस्कुलर बंडल है कैसा है, कॉन्जॉइंट कोलैटरल क्लोज्ड। ऑलराइट, अब जिस तरीके से हमने जाइलम को प्रोटोजाइलम मेटाजाइलम में डिवाइड किया, हम फ्लोएम को भी कर सकते हैं, मेटाफ्लोएम प्रोटोफ्लोएम। ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ये मेटाफ्लोएम है और ये नीचे वाला प्रोटोफ्लोएम है। ऑलराइट, लेकिन एग्जाम में मेटाफ्लोएम प्रोटोफ्लोएम के ऊपर नहीं पूछता, ज्यादातर प्रोटोजाइलम और मेटाजाइलम के ऊपर पूछता है और फ्लोएम के पूछे फ्लोएम के ऊपर पूछता है। क्वेश्चन कैसे आता है, क्वेश्चन आएगा, ध्यान से सुनना। मोनोकॉट लीफ में प्रोटोजाइलम किस तरफ फेस किया हुआ रहता है, मोनोकॉट लीफ में प्रोटोजाइलम किस तरफ फेस किया हुआ है, तो आप कहोगे अपर साइड की तरफ एडेक्सियल यानी कि वेंट्रल। ऑलराइट, ऑप्शन में या अपर लिख देगा या एडेक्सियल लिख देगा या वेंट्रल लिख देगा, आपको पता होना चाहिए। फिर क्वेश्चन आएगा फ्लोएम किस तरफ फेस किया हुआ रहता है मोनोकॉट लीफ में, तो आपको पता होना चाहिए लोअर साइड अबेक्सियल या डोर्सल साइड। मोनोकॉट लीफ के लोअर अबेक्सियल या डोर्सल साइड पे फ्लोएम का फेस होता है और प्रोटोजाइलम का फेस किधर होता है, अपर एडेक्सियल या वेंट्रल साइड पे। ऑलराइट, तो ऐसे याद रख सकते हो। अब याद करो, सब चीज याद इसलिए बोल रहा हूँ करो करो क्योंकि ये सब चीज मैं वैस्कुलर बंडल ऑलरेडी मैं आपको एक वैस्कुलर बंडल नाम का लेक्चर है उसमें पढ़ा चुका हूँ, इसलिए बोल रहा हूँ अब याद करो, अब याद करो, याद करो। मैं तभी बोलता हूँ जब मैं पहले पढ़ा के रखता हूँ उस चीज को। अब आपने पढ़ा ना पढ़ा ये आपके ऊपर है, <laughs> ठीक है। तो देखो याद करो, मोनोकॉट स्टेम, इन मोनोकॉट स्टेम हमारा वैस्कुलर बंडल इस तरीके का होता है, ठीक है, इस तरीके का वैस्कुलर बंडल होता है। ऑलराइट, ऊपर की तरफ फ्लोएम था, नीचे की तरफ यहाँ पे जाइलम था, ठीक है। मोनोकॉट लीफ में क्या देखो, यहाँ पे ऊपर की तरफ जाइलम है, नीचे की तरफ फ्लोएम, तो आपको कुछ नहीं करना है, मोनोकॉट स्टेम को उल्टा कर देना है, मोनोकॉट लीफ आ जाएगा।
मोनोकॉट स्टेम को हमने, आप मोनोकॉट स्टेम पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है, मोनोकॉट स्टेम का वैस्कुलर बंडल पढ़ लो, आपको मोनोकॉट स्टेम का वैस्कुलर बंडल अच्छे से याद है। आप मोनोकॉट स्टेम के वैस्कुलर बंडल को उल्टा कर दो, क्योंकि देखो क्या हो रहा है, हमारा जो लीफ है, लीफ प्राइमोडियम से जब लीफ डेवलप हो रहा है तो लीफ भी तो उल्टा हो जा रहा है ना, लीफ का डोर्सल वेंट्रल साइड भी उल्टा हो जा रहा है। तो हमारा जो मोनोकॉट स्टेम था उसी को हमने उल्टा कर दिया, क्योंकि लीफ भी देखो जब ग्रो हो रहा है, लीफ मेच्योर हो रहा है तो वो भी उल्टा हो जा रहा है। तो लीफ के अंदर का जो वैस्कुलर बंडल है वो भी उल्टा कर दो, जो मोनो सॉरी मोनोकॉट स्टेम का जो वैस्कुलर बंडल है उसको भी आप उल्टा कर दो। लीफ तो उल्टा तो तेरा वैस्कुलर बंडल भी उल्टा। मोनोकॉट स्टेम का ऐसा वैस्कुलर बंडल है, इसको उल्टा कर दिए, मोनोकॉट लीफ का वैस्कुलर बंडल बन गया। चलो अब इतना वैस्कुलर बंडल समझे होंगे। Moving on to the next slide. चलिए तो अभी हमने डिस्कस किया vascular bundles of monocot leaves are conjoined, collateral and closed. Next point देखो, vascular bundles are surrounded by a bundle sheath, it is made up of thick walled parenchyma. Xylem और फ्लोएम है हमारा, ठीक है, इन्हीं को हमने एक साथ कहा वैस्कुलर बंडल। ये जो वैस्कुलर बंडल है मोनोकॉट लीफ के, इसके अराउंड आपको एक थिक वॉल्ड parenchyma का क्या मिलेगा, लेयर मिलेगा, जिसे हम कहते हैं बंडल शीथ। ये सिर्फ मोनोकॉट लीफ में ही नहीं होता, डाइकॉट लीफ में भी होता है। देखो यहाँ पे ये हमारा मोनोकॉट लीफ का ट्रांसवर्स सेक्शन है और यहाँ पे डाइकॉट लीफ का ट्रांसवर्स सेक्शन है। डाइकॉट लीफ में देखो ये रहा यहाँ पे बंडल शीथ, ठीक है, ये बंडल शीथ है, ऑलराइट, और यहाँ बीच में वैस्कुलर बंडल है। ये जो बंडल शीथ होते हैं ये ज़्यादातर क्या होते हैं, नॉन ग्रीन सेल्स होते हैं। यहाँ पे भले ग्रीन कलर का दिखा रहा है लेकिन ज़्यादातर जो होते हैं नॉन ग्रीन सेल्स के बने होते हैं ये बंडल शीथ, ठीक है, पैरेन्काइमेटस होते हैं, parenchyma के बने हैं, parenchyma सेल्स है। अब ये आपको जहाँ पे भी, या तो वो डाइकॉट लीफ हो, या तो वो मोनोकॉट लीफ हो, या तो वो डाइकॉट स्टेम हो, या वो मोनोकॉट स्टेम हो, सब में वैस्कुलर बंडल्स है। इन सब के अराउंड आपको बंडल शीथ हमेशा नजर आएगा ही आएगा, या तो वो डाइकॉट मोनोकॉट लीफ हो या डाइकॉट मोनोकॉट स्टेम हो। होता है क्या, देखो आपको पता है फ्लोएम जो होता है उसका मोस्ट पार्ट होता है लिविंग, जिसके कारण फ्लोएम जो होता है वो सॉफ्ट होता है। जाइलम का मोस्ट पार्ट जो होता है, मोस्ट एलिमेंट डेड होता है, इसलिए जाइलम जो होता है थोड़ा हार्ड होता है, बट फ्लोएम तो भैया सॉफ्ट होता है। तो ये जो बंडल शीथ होता है ना, ये क्या करता है, वैस्कुलर बंडल। वैस्कुलर बंडल क्या माने, जाइलम या फ्लोएम। तो वैस्कुलर बंडल को क्या करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है ये बंडल शीथ। थिक होता है, पैरेन्काइमेटस होता है, डाइकॉट लीफ मोनोकॉट लीफ दोनों में आपको देखने को मिलेगा। लेकिन बात करें डाइकॉट स्टेम की, तो याद करो डाइकॉट स्टेम में जब मैं आपको डाइकॉट स्टेम पढ़ा रहा था तो ये हमारा वैस्कुलर बंडल था, इसके ऊपर आपको एक बंडल कैप देखने को मिल रहा था। ये बंडल कैप ही एक्चुअली में क्या एक तरह से बंडल शीथ का काम कर रहा है, एक तरह से बंडल शीथ है ये हमारा जो वैस्कुलर बंडल है। इसका जो देखो ये जो ये क्या है, फ्लोएम वाला पार्ट है ना, या क्या है, नीचे में जाइलम है। तो ये जो फ्लोएम था, फ्लोएम में क्या होता है, ज़्यादातर जो पार्ट होते हैं वो लिविंग होते हैं, तो फ्लोएम सॉफ्ट होता है। तो देखो फ्लोएम के ऊपर की तरफ ये हमारा बंडल कैप है, ऑलराइट, ये क्या कर रहा है, सपोर्ट प्रोवाइड कर रहा है ये हमारे वैस्कुलर बंडल को। लेकिन डाइकॉट स्टेम में जो वैस्कुलर बंडल होता है, सॉरी डाइकॉट स्टेम में जो बंडल कैप है, ठीक है, ये कैसा होता है, स्क्लेरेनकाइमेटस होता है। एससी का मतलब स्क्लेरेनकाइमेटस। ऑलराइट, मोनोकॉट लीफ में जो बंडल शीथ होता है पैरेन्काइमेटस होता है। डाइकॉट लीफ में जो बंडल शीथ होता है पैरेन्काइमेटस होता है। ओके, parenchyma का बना होता है। बात करें मोनोकॉट स्टेम की, अभी तो हमने डाइकॉट स्टेम की बात की ना, मोनोकॉट स्टेम में जो वैस्कुलर बंडल होता है उसके आजू बाजू जो बंडल शीथ होता है वो भी स्क्लेरेनकाइमेटस होता है। तो या वो डाइकॉट मोनोकॉट का लीफ हो, डाइकॉट मोनोकॉट का स्टेम हो, जहां पे भी वैस्कुलर बंडल है उसके आजू बाजू आपको एक बंडल शीथ देखने को मिल जाएगा। ऑलराइट, चलो, और ये क्या करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है। आप देखो यहाँ पे ये हमारा transverse section of monocot leaf है, यहाँ पे ये स्टोमा, क्यूटिकल सब कुछ है, लेकिन आपको यहाँ स्क्लेरेनकाइमा के सेल्स भी नजर आ रहे हैं, ठीक है, स्क्लेरेनकाइमा के सेल्स। ये स्क्लेरेनकाइमा का सेल्स क्या करता है, जो हमारा मोनोकॉट लीफ है ना, इसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। मोनोकॉट के जो लीफ होते हैं, आप याद करो, ये हमारा मोनोकॉट का स्टेम है, इसके पैरेलल होते हैं और बहुत लंबे लंबे लीफ होते हैं, बहुत लंबे लंबे लीफ। तो जब हवा चलती है ना तो लीफ बहुत ज़्यादा ऐसे हवा में लहराते रहते हैं। तो ये जो स्क्लेरेनकाइमा होता है ना, ये क्या करता है, स्क्लेरेनकाइमा हमारे लीफ को एक मैकेनिकल स्ट्रेंथ देता है, फ्लेक्सिबिलिटी देता है, जिसके कारण ऐसे लीफ ऊपर नीचे होता है फिर भी देखो मोनोकॉट का लीफ टूटता नहीं है। क्यों नहीं टूटता? क्योंकि ये स्क्लेरेनकाइमा प्रेजेंट होता है मोनोकॉट लीफ में, जो कि हमारे मोनोकॉट लीफ को मैकेनिकल सपोर्ट या स्ट्रेंथ दे रहा है। ठीक है, चलो moving on to the next slide. तो यहाँ पे हमने vascular bundles are surrounded by a bundle sheath की बात की। Next point, the parallel venation in monocot leaves is reflected in the near similar sizes of vascular. ये ये पॉइंट वही है जो मैंने आपको नहीं बोला था कि जो हमारा मेन रिब होता है, मिड रिब, मेन वेन, इसका जो वैस्कुलर बंडल होगा बड़ा होगा कंपेयर टू जो और भी जो लैटरल छोटे छोटे वेन्स है इनके वैस्कुलर बंडल से। ये जो साइड में जो जितने पैरेलल वेन्स है इनका वैस्कुलर बंडल छोटा छोटा होगा, लेकिन जो मेन वेन होगा, मिड रिब होगा, इसका वैस्कुलर बंडल बड़ा होगा साइज में। तो देखो the parallel venation in monocot leaves is reflected in the near similar sizes of vascular bundle. जितने भी नियर जो हमारे क्या है वेन्स है, इन सबका वैस्कुलर बंडल क्या होगा, सिमिलर साइज होगा, एक्सेप्ट इन मेन वेन, यानी कि जो मिड रिब है, ठीक है, ये जितने जितने जो पास वाले वेन्स है इनमें वैस्कुलर बंडल छोटा होगा, लेकिन जो मेन वेन है, मिडरिब है, इसका वैस्कुलर बंडल बड़ा होगा। चलो moving on to the next slide. अब देखो isobilateral leaf हमने कंप्लीट कर लिया। यहाँ पे बस एक छोटा सा चीज है, ये भी देख लो, types of leaves on the basis of stomata position. Stomata के पोजीशन पे कितने तरह के लीव्स होते हैं, epistomatic, hypostomatic, amphistomatic, astomatic. Epistomatic जब stomata is present only on upper surface, सिर्फ अपर सरफेस पे प्रेजेंट है। यानी कि एग्जाम्पल देखो फ्लोटिंग लीव्स, आप देखो यहाँ पे मैं लीफ बना रहा हूँ, ये लीफ है, <laughs> ठीक है, ये फ्लोटिंग लीफ है, पानी है, वाटर, वाटर में क्या कर रहा है, फ्लोट कर रहा है, फ्लोट कर रहा है, तो ऊपर के तरफ जो क्या कहते हैं सरफेस है लीफ का, वो सनलाइट एरियल है, ठीक है, सनलाइट की तरफ एक्सपोज्ड है, एरियल है, तो यहाँ पे stomata प्रेजेंट होगा। लेकिन जो वाटर के तरफ है ना, जो वाटर के तरफ जो सरफेस है लीफ का, वहां पे stomata एब्सेंट होगा लोअर सरफेस पे, ठीक है। तो जितना भी गैसेस एक्सचेंज होना है stomata के थ्रू, ये ऊपर वाले सरफेस से हो जाएगा। तो stomata is present only on upper surface, ऊपर की तरफ फ्लोटिंग फ्लोटिंग लीव्स में। Hypostomatic stomata is present on lower surface. Dicot stem का मैंने एग्जांपल देके समझाया था, याद करो, ये 90 डिग्री होता है स्टेम के, ये हमारा लीफ, और इसके ऊपर वाले सरफेस पे stomata एब्सेंट होता है क्योंकि सनलाइट आता है डायरेक्ट, तो क्या होता है, बहुत ज़्यादा वाटर लॉस हो जाता है। फ्लोटिंग लीव्स में देखो ऊपर की तरफ है, सनलाइट आ रहा है, वाटर लॉस हो रहा है, लेकिन देखो वाटर मिल भी तो जा रहा है फटाक से, नीचे तो पानी ही पानी भरा है, राइट। लेकिन यहाँ क्या है देखो डाइकॉट लीव्स में क्या है, ऊपर की तरफ अगर stomata रहेगा तो बहुत ज़्यादा वाटर लॉस हो जाएगा, क्योंकि जो ग्राउंड पे जो हमारा ये जो डाइकॉट स्टेम है इसको शायद उतना ज़्यादा पानी ना मिल रहा हो, ठीक है। तो फ्लोटिंग लीफ की तरह इसका बल्ले बल्ले तो नहीं है। देखो फ्लोटिंग लीफ का तो नीचे एक तरफ पानी पानी है, ऊपर में एरियल है, ठीक है। लेकिन डाइकॉट लीफ में देखो ऊपर की तरफ अगर stomata रहा और सनलाइट इतना ज़्यादा आया तो बहुत ज़्यादा वाटर लॉस हो जाएगा, इसीलिए सिर्फ लोअर सरफेस पे ही क्या होता है हमारा stomata प्रेजेंट होता है। तो stomata is present on lower surface. Dicot leaves में ऐसे लीफ को hypostomatic. Stomata is present on upper surface, ठीक है, अपर सरफेस किनमें होता है, फ्लोटिंग लीव्स में, ऐसे लीफ को कहते हैं एपिस्टोमैटिक। एम्फिस्टोमैटिक अभी हमने डिस्कस किया, stomata is present on both surface. जो हमारा मोनोकॉट है, ठीक है, मोनोकॉट का लीफ है, लीफ के दोनों सरफेस पे इक्वल अमाउंट ऑफ सनलाइट पड़ता है, ठीक है, तो दोनों सरफेस पे stomata प्रेजेंट होता है। एम्फिस्टोमैटिक यानी कि stomata is present on both surface, mostly in monocot leaves. Astomatic stomata absent होंगे सबमर्ज्ड लीफ में। अब ये हमारा लीफ है, ये वाटर में डूबा हुआ है, ये पूरा वाटर है, पानी पानी हो गया, वाटर में डूबा हुआ है, ठीक है। अब ना ही इसके अपर सरफेस पे ना ही इसके लोअर सरफेस पे कहीं पे भी stomata प्रेजेंट ही नहीं होगा, क्योंकि पूरा पूरा पानी में सबमर्ज्ड है। तो stomata is absent किनमें, अस्टोमेटिक लीफ में। एग्जाम्पल हो गया सबमर्ज्ड लीव्स। तो यहाँ पे हमने टाइप्स ऑफ लीफ पढ़ा on the basis of stomata position. अब यहाँ पे ये लेक्चर होता है फाइनली समाप्त।